Hi everyone, welcome to abhimanu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point. एक ऐसी सीरीज जहाँ पे हम लोग Current Affairs को डिस्कस करते हैं from prelims point of view. कैसे Current Affairs को आइडेंटिफाई किया जाता है और उनमें से वो वो चीज़ें निकाली जाती हैं जो कि आपके प्रीलिम्स में पूछी जा सकती हैं। And if you wish to cover your current affairs holistically, कि आपका once and for all current affairs का काम डन हो जाए for pre as well as for your mains, तो there is this course which is already going on. It is available in both offline as well as online format. You get three things in it. Number one, a class which happens on Saturday and Monday. Second, you get a weekly PDF of the current affairs of the whole week, है ना। ये आपको जो आपके पोर्टल के ऊपर डैशबोर्ड के ऊपर आपको पीडीएफ मिल जाती है, download it and you read it. And वो ज़्यादा पेजेस भी नहीं होते हैं उसमें और हाईली क्यूरेटेड कंटेंट उसके अंदर आता है, to the point चीज़ें होती हैं उसके अंदर भी। And once you read that, आपका एक तरह से Current Affairs वाला काम जो है you can consider it done. Number three, you have weekly test of this particular uh, current affair, this particular week only. So with the combination of these three, you can consider कि आपका जो Current Affairs का मामला है, जिसके लिए वो इतना बड़ा एक होक्स, एक हवा बना रहता है यूपीएससी का, वो आपका डन हो जाएगा, है ना, इन तीन चीज़ों के बाद में। Plus you get a seven days free trial as well. तो link is in the description, you can check it out, है ना। थोड़ा आपको आपकी जर्नी थोड़ी सी आसान हो जाएगी, जो आप मेंटल स्पेस और आपका टाइम है उसको जब बचाओगे उसको आप यूज़ कीजिए किसी और चीज़ को पढ़ने के लिए, जहाँ पे आपका जो स्कोर है, you can ensure your selection and you can ensure your good score also, right. चलिए आगे चलते हैं। आज हमारा जो टॉपिक है वो कल्चर से रिलेटेड है and whenever the topic of culture comes I personally love it, क्योंकि बहुत अच्छा रहता है कल्चर का, आपको uh, समझ में आता है कि आप क्या हो बेसिकली इन कल्चर के थ्रू। एंड अगर जो यूपीएससी का ट्रेंड है कि यूपीएससी के लिए भी कल्चर से टॉपिक जब भी आता है, यूपीएससी उसको डाल देती है एग्जाम में, इधर उधर घुमा फिरा के कुछ भी, कोई ना कोई सवाल उस पर आता ही आता है। और ये एक ऐसा टॉपिक है कि जिसको आप ज़्यादा किताब पढ़ के कवर नहीं कर सकते, आपको थोड़ा सा रिलाई होना पड़ता है इधर उधर, आपको रिलेट करना पड़ता है यहाँ वहाँ से, एंड उसके बाद you get to the questions which can be asked. चलिए इसका देखते हैं हम। This is Dokra metal crafts की क्या चीज़ है ये, चलिए देखते हैं इसमें। ये भी रिसेंटली न्यूज़ में आया था कि एक पर्टिकुलर मार्केट है वेस्ट बंगाल में which is very famous for various kinds of arts, और वहाँ पे ये पर्टिकुलर आर्ट जो है it is thriving these days, है ना। तो ये क्या आर्ट है क्या नहीं है, चलिए उसके बारे में देखते हैं कि how what it is and how it is made और इसको कौन बनाता है। चलिए मूविंग ऑन।
Dokra और Dhokra is a form of ancient bell metal craft practised by Ojha metal smiths living in the states like Jharkhand, Chhattisgarh, Odisha, West Bengal and Telangana. ठीक है, अ, वैसे तो देखो दिमाग में साथ साथ आपके एक मैप सा बनना चाहिए। यहाँ पे जब भी मैं जगह बताऊँ, एक पर्टिकुलर बेल्ट जो है इंडिया की, वो एक इसमें हाईलाइट हो रही है कि उन जगहों के जितने आर्टिस्ट हैं, अ, ये आर्टिस्ट उन जगहों से बिलोंग करते हैं। जो न्यूज़ आई थी वो वेस्ट बंगाल के कॉन्टेक्स्ट में आई थी, बट अगेन, अ, क्योंकि थोड़ा सा उलझाने वाली बात रहती है वो, these artist are, uh, here also, Jharkhand, Chhattisgarh, Chhattisgarh, Odisha and Telangana, आपको वो वाले आर्टिस्ट यहाँ पे भी मिलेंगे। इनकेस अगर किसी ने न्यूज़ पढ़ भी रखी है तो ये चीज़ थोड़ी ज़्यादा हाईलाइटेड है कि वेस्ट बंगाल, बंगाल की आर्ट है, बंगाल की आर्ट है, बट आर्टिस्ट इनके बाकी स्टेट्स में भी हैं। तो यूपीएससी इस पर्टिकुलर चीज़ को थोड़ा सा जो है आपको ट्विस्ट करके दे सकता है, you have to be careful, that is why this statement is here. Dhokra Damar tribes are the main traditional metal smiths of West Bengal and Odisha. देखो अब यहाँ से भी डायरेक्ट एक सवाल आ सकता है कि ढोकरा दमर ट्राइब्स ना are associated with which of the following states या are not associated with which of the following states. तो इन सब स्टेट्स का नाम वहाँ पे आ जाएगा। एक कोई ऐसी स्टेट होगी जहाँ पे ये नहीं है, फॉर एग्जांपल, uh, let us से पंजाब आ गया या, uh, कोई और any other state for that matter, तो वहाँ पे आपको उसको, uh, पिक आउट करना है। और this is the statement in itself कि ढोकरा दमर ट्राइब्स, ये नाम है ट्राइब का Dhokra Damar, are main traditional metal smiths of West Bengal and Odisha. Their technique of lost wax casting is named after their tribe. तो लॉस्ट वैक्स टेक्निक आपने ये पढ़ा होगा इंडस वैली सिविलाइजेशन के अंदर भी, मोहनजोदारो के अंदर एक डांसिंग गर्ल की वो, अ, फिगरीन मिली थी, राइट। तो that is also made from lost wax technique, जिसके अंदर आप एक मोल्ड बनाते हो, पहले वैक्स की फिगर बनाते हो, उसके बाद उसको मोल्ड में बंद कर देते हो, वैक्स को उसको मोल्ड को गर्म करके वैक्स बाहर आ जाता है, वैक्स इज लॉस्ट। उसके बाद में you pour in the metal, liquid metal, let the metal solidify, and उसके बाद में, अ, आप मोल्ड को तोड़ देते हो and then you get the figurine. That is why that, uh, figurine is so unique, because आप उस मोल्ड को तोड़ देते हो। तो दैट मीन्स कि एक अगर चीज़ बन रही है वो डेफिनेटली यूनिक है, you can not make exact figure again because आपने मोल्ड ही तोड़ दिया, अब you have to break it to get it out, right. That is why such kind of arts are expensive and rare. आगे देखते हैं। However, the style and also the workmanship of this artisan community varies in different states. की जो उनका स्टाइल है बनाने का वो हर स्टेट में अलग-अलग है, इतनी कोई इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट नहीं है। ढोकरा और Dokra metal craft is also known as bell metal craft, है ना। What is bell metal? जिससे मंदिर की घंटी बनती है, है ना। बेल मेटल का मतलब वो हुआ ब्रास, तो मतलब ब्रास अभी आएगा भी आगे। चलिए हिस्ट्री देखते हैं। It, it, it is document, it has documented history of about 5000 years. तो ये काफ़ी पुरानी टेक्निक है और ये काफ़ी पुरानी आर्ट है। आगे देखते हैं। Making Dokra art is difficult process, each figurine takes about a month to make, है ना। थोड़ा टीडियस काम है, मंथ लगता है, एक, एक, एक महीना लगता है इसको एक एक फिगरीन को बनाने के लिए, because multiple processes are involve.
Multiple process are involve. यहाँ पे, uh, seven to eight types of clay are used mould बनाने के लिए, क्योंकि mould has to endure very high temperatures, है ना। तो मोल्ड अंदर से क्रैक ना हो जाए, if mould is cracked from inside तो आपकी फिगरीन के ऊपर जो है आपको, आ, उसके अंश देखने को मिलेंगे, your figurine will be disfigured, right. तो इसलिए Dokra artifacts are mainly main, made in, mainly made in brass and are highly unique, wherein the pieces do not have any form of joints. ये भी एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसके अंदर कोई भी जॉइंट नहीं है, एक ही मोल्ड के थ्रू निकल के आता है, एक ही बार में फिगरीन आपके सामने होती है। The whole object is fully handcrafted, right. इसमें मशीनिंग नहीं है, सारा जो ऑब्जेक्ट है आपका वो फुली हैंडक्राफ्टेड है। बाय the way, brass क्या होता है, कॉपर के अंदर क्या मिलाते हैं, प्लीज आप कमेंट्स में जरूर लिख के बताइए कि brass is what, copper plus what, है ना। चलिए आगे देखते हैं इसका प्रोसेस क्या है। Let's see. The traditional designs are considered highly aesthetic in nature and are a collector's delight. मान गए। There are many processes involved for which 7 to 8 varieties of clay is required apart from other raw material. Other raw material कैसे? Wax and brass. इसके अलावा और भी, अ, अगर रॉ मटेरियल लगता हुआ जिससे हमें उसके अंदर फ्लक्स वगैरह डालना होता है, और there are many other things. जब हम कास्टिंग करते हैं तो बहुत सारी, बहुत सारी चीज़ें हैं उसके अंदर जो हमें ध्यान में रखनी होती है। नेक्स्ट देखते हैं, the method of making Dokra is done by combining the metallurgical skills with the, with that of the lost wax technique, right. अब आपने अगर मेटल को सही टेम्परेचर पे हीट करना है, राइट, उसके बाद कूलिंग, उसकी सडन कूलिंग नहीं होनी चाहिए, नहीं तो क्रैक्स डेवलप होंगे, है ना, डिलेड कूलिंग और ये सब टेक्निक्स उसके अंदर है। तो उसकी बात कर ले कि ये, ये, ये तो मेटलर्जिकल स्किल्स हैं जो कि आपको यहाँ पे भी काम आते हैं साथ साथ में लॉस्ट वैक्स टेक्निक के साथ। The handicrafts are known for combining the metallurgical with wax, ये हो गया है। The lost wax technique is distinct from distinct form where the mold is used only once, जो मैं आपको स्टार्टिंग में बता रहा था, and broken, which makes the figure one of its kind in the handicrafts market. तो वही है, इसकी यूनिकनेस के ऊपर बात हो रही है। Let's see कि इसके ऊपर सवाल क्या बन सकता है। एक डायरेक्ट सवाल, this falls under the category of easy, क्योंकि अभी आपने देखा है इसको। हाउएवर अगर आपने इसको नहीं पढ़ा हुआ Dokra Metal Craft, इसको बेल मेटल क्राफ्ट भी कहते हैं, तो इट ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है क्योंकि ऑप्शन यहाँ पे ऐसे दिए हुए हैं। तो now it is very easy for us because we know that the answer is brass. Otherwise ये ऐसा सवाल है कि इसको uh, छोड़ना पड़ेगा यूपीएससी में और आपके दो नंबर जो है वो चले जाएंगे। अगर गेस वर्क करने जाओगे तो अगर आप देखोगे तो इसमें गेस वर्क किया नहीं जा सकता, खासकर इन तीन में, या फिर कि कॉपर है, ब्रास है या ब्रोंज है, कि इन तीन में से कौन सा मेटल इसके अंदर यूज़ किया जा रहा है। और ब्रास का you have to comment down कि कौन सी इसके अंदर दो, दो मेटल्स हैं कॉपर के अलावा।
And that is all for today. Let me remind you that you get a 7 days free trial for the complete current affairs course, जिसके अंदर आपको तीन चीजें मिल रही हैं, number 1 class, number 2 weekly PDF, number 3 weekly test. So link is down there, check it out. And thanks for watching. My name is Rohit Garcha. This series is called To The Point and this is Abhimanyu IAS.